गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बात स्वयं की चल रही है। किस व्यक्ति ने अपने अंदर कितना निखार पैदा कर लिया, ईश्वर का अवतरण उसके अंदर उतना ही हो गया। आवेश और आलोक उसका निर्धारण ही ईश्वर का निर्धारण करता है। दुर्गुणों को हटा लेना पर्याप्त नहीं है, उसके स्थान पर सद्गुणों का बीजारोपण और उनका परिपोषण करना भी बहुत आवश्यक है। परिपोषण के बारे में मैं आपसे कहूंगा, जैसे कबूतर अपने अंडे को सेता है, वैसे ही विचार अपने गुण को सेता है। जिस तरह के विचार आपके अंदर प्रस्फुटित होते रहते हैं, उसी तरह से आप अपने स्वभाव को सेते रहते हैं। गुण कर्म स्वभाव में समाई हुई बुराइयों को, दुष्प्रवृत्तियों को हटा देना, उस खाई को पाट देना भर है जो खड्डे स्वभाव से खोदे गए थे। दुर्बुद्धि को छोड़ देने का मतलब भी यही है कि आपने अपने जीवन के उन खड्डों को पाटना शुरू कर दिया, परंतु जिंदगी तो उससे आगे कहीं जीनी है, उतने भर तक पूर्णता नहीं होती, उससे आगे हमको जाना है। बर्तन धोने के, गाय दूहने के बर्तन में, पैंदे में अगर छेद हो, जो जितना दूध दुहा जाता है वो सब बेकार चला जाता है, नीचे निकल जाता है।
जितनी साधनाएं हम करते हैं अच्छे विचारों की, अपने परिवर्तन की, अगर कुछ देर के भी गंदे विचार हमारे अंदर आ जाते हैं तो वो जो शक्ति हमने अर्जित की उस शक्ति को निकाल करके निष्क्रिय आपको कर देते हैं। उससे व्यक्ति के व्यक्ति का व्यक्तित्व का उद्देश्य पूर्ण नहीं होता। अगर उद्देश्य पूर्ण करना है तो दूध दुहने वाला जो पात्र आपने खरीदा है वो साबित होना चाहिए। गुण कर्म स्वभाव के क्षेत्र में जितनी उत्कृष्टता का समावेश आपने कर लिया उसमें गंदगी नहीं आनी चाहिए। मैं दोबारा से ये कह रहा हूं, अगर दूध में मक्खी गिर जाए तो केवल उतनी मक्खी के गिर जाने से ही उसकी उपयोगिता खत्म हो जाती है। आप सोच करके देखो, अगर उत्कृष्टता में निकृष्टता का अंश मात्र भी समावेश हो गया तो उत्कृष्टता की भी कीमत खत्म हो जाती है। अंतःकरण में उभार आने लगे तो समझना चाहिए कि ईश्वर का अवतरण हो रहा है। अंतःकरण की बात आपसे कर रहा हूं। गर्मी की ऋतु आते के साथ ही हर चीज का तापमान बढ़ने और सर्दी की ऋतु आते के साथ ही हर चीज का तापमान घटने लग जाता है। ईश्वर का अवतरण आदर्शवादी गतिविधियों को नापने के लिए उत्साह साहस भरी ऊष्मा जो उत्पन्न करता है, उसी से ईश्वर का आना पता लगता है। परंतु जैसे जैसे उसमें कमी आने लग जाती है तो उत्साह, उमंग, ये चीजें भी कमजोर पड़ने लग जाती हैं। और मैंने अभी कहा था कि अगर उसका पोषण होता है तो केवल विचार से ही उसका पोषण होता है। जब अच्छे विचार हमारे अंतःकरण से प्रस्फुटित होने लग जाएं और उमंगों के रूप में वो क्रियाशील होने लग जाएं, तो समझना कि ईश्वर का अवतरण आपकी चेतना में होने लग गया है।
आपको विश्व उद्यान के अंदर समाये हुए हर जीवों की उनकी विशेषताएं, उनकी सुंदरताएं आपको दृष्टिगोचर होने लग जाएंगी। अपनी कमजोरियों, कमियों का थोपना बंद हो जाएगा। वस्तुतः आदमी जैसा स्वयं होता है वैसा ही संसार को देखता है, वैसा ही संसार के बारे में सोचता है, वैसी ही इच्छाएं रखता है और वैसा ही उसका उपभोग करना चाहता है। भगवान ने ये संसार हमें साधन के रूप में दिया है, जिसका उपयोग करते हुए, <coughs> श्रेष्ठतम उपयोग करते हुए हम अपना उद्धार करें। ईश्वर अवतरण का चमत्कार है। वृक्ष पीले पत्ते, पुराने पत्तों को त्यागता है और नए पत्तों को धारण करता रहता है। नई नई कोपले फोड़ता है, उसमें से डालियां और डालियों में से फूल और फूल में से फल निकल करके आते हैं। ये ईश्वर का ही चमत्कार है। जैसे जैसे उसके अंदर अवतरण होता हुआ चला जाता है, उसका प्रभाव उल्लास उत्पन्न करता है, पेड़ पौधों पर फल फूल लाद देता है। इसी तरह से व्यक्ति के अंदर भी उल्लास, उमंगे, सत्कर्म, पुण्य, परोपकार, सेवा, ये भाव जगाने लग जाता है। चिंतन और कृतित्व में उत्कृष्टता आने लग जाती है तो समझना कि ईश्वर का पदार्पण आपकी सोच के अंदर, आपकी चेतना के अंदर होने लग गया। आप लोगों ने गंगा अवतरण की कथा को, जो बहुत प्रसिद्ध है, सुना होगा। भगीरथ ने तप किया था और उन्हें स्वर्ग से धरती पर उतार करके लाया था। भगीरथी कहलाई थी। भगीरथ के तप से आई थी तो भगीरथी कहलाई थी। भगीरथ ने विशाल भूखंड की प्यास को बुझाने के लिए और धरती से उसकी संपत्ति को पैदा करने के लिए उस गंगा का अवतरण किया। शिव ने जटाओं में उसको लिया हमारा मस्तिष्क ब्रह्मलोक है, उसी को स्वर्ग कहते हैं। सदज्ञान की गंगा का अवतरण यहीं से होता है और उसकी धारा विस्तृत भूखंड पर प्रभावित प्रवाहित होती है। सदज्ञान का विस्तार सत्कर्म से होता है। और याद रखना, कर्म को मिटाया नहीं जा सकता, बदला नहीं जा सकता। जो एक बार हो गया वो सदैव सदैव के लिए अमर हो गया। सद्भावनाएं अवतरित होती हैं, वे सत्प्रवृत्ति बनकर के कर्म के क्षेत्र में अवतरित होती हैं। तो समझना चाहिए, भगीरथ का तप साधना सफल होती हुई चली जा रही है। आप भगीरथ बन जाएंगे उस समय। और समझ लेना, अगर इस तरह के कर्म सफल होते हुए चले जाएंगे तो ईश्वर दर्शन का जो उद्देश्य है वो पूर्ण होता हुआ चला जाएगा। अपने जीवन में ईश्वर की विद्यमानता देख सकना कुछ भी कठिन नहीं होगा उस समय। उत्कर्ष की, आत्मगौरव की प्राप्ति का जो आकांक्षा है वो स्पष्ट रूप से उंगली निर्देश की तरह से आपके सामने दिशा देती हुई, नाचती हुई आपको दिखाई देगी। पशु स्तर की जितनी प्रवृत्तियां हैं जो जीवन को अपर्याप्त और अतृप्त बनाती हैं, वो अवांछनीय हैं, अवांछनीयताएं हैं, वो उसी स्थिति से हटती हुई चली जाएंगी और जैसे जैसे वो हटेंगी वैसे ही वैसे आपके जीवन का विस्तार होता हुआ चला जाएगा। जीवात्मा जीवात्मा ना रह करके महात्मा, देवात्मा, परमात्मा उनके बनने के सौभाग्य को प्राप्त करेगी। जैसे व्यक्ति अपने कर्म को करता हुआ कर्म के परिणाम के स्वरूप अपने सौभाग्य को बढ़ा बढ़ाता या घटाता है, वैसे ही जीव को मिलता चला जाएगा। भटकाव के कारण ये लाभ भौतिक वस्तुएं समेटने और दूसरों को चमत्कार करने, जादुई विलास और वैभव का संग्रह करने के लक्ष्य को पूरी तरह से सोची जाती, समझी जाती हुई योजना के तहत आप भौतिक और लौकिक संसार को जी सकते हैं। बड़प्पन के बाद ठाट बाट, रोपे गए उन्माद, कुकर्म अप, अपनी प्रगति के नाम पर पतन के गर्क में गिरा देते हैं। आकांक्षा संपन्नता संग्रह करने के लिए, महानता संपादित करने के लिए मार्गदर्शन करती दिखाई देती है। उत्कर्ष की उमंगों के रूप में अपने भीतर ईश्वरीय जो सत्ता है वो दिशा और निर्देश करती हुई दिखाई देती है। विवेक के रूप में उचित को अपनाने और अनुचित को अनुचित की प्रक्रिया को छोड़ देना, ईश्वर हर घड़ी आपके साथ है और आपकी इच्छाओं और आकांक्षाओं को पूर्ण करने के लिए तत्पर है। प्रत्येक दुष्कर्म के प्रभाव से आपकी छाती धड़कती है, अंतर्द्वंद खड़ा हो जाता है, प्रोत्साहन देने वाली शक्ति कुंठित होती दिखाई देती है। अनुचित के प्रति आपका निरुत्साह आपके अंदर पैदा होता है। अंतःकरण को ईश्वरीय सत्ता का जो विद्यमानता है उसके रूप में उस समय नहीं देखा जा सकता। बहुत ही अच्छी बात यह है कि व्यक्ति के अंदर ईश्वरीय प्रभाव के द्वारा प्रेम, करुणा, दया, श्रद्धा जैसी सद्भावनाएं असीम आत्मसंतोष प्रदान करती हैं। उन्हें चरित्रार्थ करने के लिए कुछ कष्ट, संयम बरतना पड़ता है और त्याग करना पड़ता है, तो भी उससे दुख नहीं, संतोष पैदा होता है। दिव्य शिक्षण इसी को कह सकते हैं कि उत्कृष्टता की भूख अदम्य है, न्याय और औचित्य का समर्थन सारस्वत है। चोर भी चोरी करने के सिद्धांत का समर्थन नहीं करता, नहीं करता। दूसरे के यहां चोरी करता है, अगर उसके ही अपने घर में चोरी हो जाए तो उसको वो गलत बताता है, गलत बताता है। तो ये सिद्धांत वहीं तक है। और फिर से कह रहा हूं, कोई चोर व्यक्ति चोर नौकर को नहीं रखता, कोई चोर व्यक्ति चोर नौकर को नहीं रखता ना, क्योंकि वो भी नहीं चाहता कि चोरी ठीक है। सत्य की, ईश्वर की दिग्विजय, उसमें निरंतर ईश्वर वाणी की अवाज्ञा, और प्रेरणा का अवहेलना की जाती है तो वो आदत हमारी बन जाती है और जगते जगाते दर्पण धुंधला हो जाता है, अंतःकरण रूपी दर्पण धुंधला हो जाता है। वरना अंतरात्मा के भीतर महानता की दिशा में बढ़ चलने की प्रेरणा के रूप में कोई भी कमी जीवात्मा तुरंत अपनी क्रिया को प्रतिक्रिया के रूप में करने लग जाती है। ईश्वरीय चेतना का दर्शन अगर आपको करना है तो उस उत्कृष्टता का समावेश अपने कर्म में आपको करना होगा। शरीर के ढांचे पर दृष्टि डाल करके देखा जाए तो उसके भीतर क्रियान्वित होने वाली रीति नीति पर गहराई से अगर ध्यान दिया जाए तो प्रतीत होगा कि ईश्वरीय चेतना की प्रकृति क्या है और वो व्यष्टि और समष्टि में किस प्रकार काम करती है। घटकों के घनिष्ठता और अवयवों की सहकारिता देखते हुए ही बनती है कि किस तरह से हमारे हाथ, आंख, नाक, पैर, अंदर के बाहर के जितने अंग अवयव हमारे अंदर लगे हैं, किस कदर वो आपस में मिलजुल करके अपने काम को करते हैं। मैंने पिछले दिनों कहा था, मैंने ये कहा था, हाथ के पास ज्ञान नहीं, पैर के पास ज्ञान नहीं, पेट के पास ज्ञान नहीं। एक सिस्टम है, आपका पाचन तंत्र है, उसके पास ज्ञान नहीं है। ना ना ना, उसके पास ज्ञान नहीं है। ज्ञान सबसे अलग है, सबसे अलग है, पर क्या आपसे भी अलग है? ज्ञान सबसे अलग है। आंख के पास नहीं, कान के पास नहीं, हाथ के पास नहीं, किसी के पास नहीं, पर क्या ज्ञान आपके पास नहीं है? क्या आपने ज्ञान का प्रयोग किया? अगर आपने ज्ञान का प्रयोग किया होता, अगर ज्ञान आपका सक्रिय होता, मैं फिर से कह रहा हूं, उस ज्ञान के अंदर विकार, निकृष्टता, पतन, पराभव, ये सब आकर के बस गया। अगर देखना है तो अपने विचार में देखिए, अगर इसको देखना है तो अपने विचार में झांक करके देखिए, और ये देखिए कितनी उमंगे आपके अंदर उठ रही हैं, कितने उत्साह। मैंने शुरू में कहा था कि सत्य के किसी भी आचरण को जो सत्य पर किया गया हो उसको कोई बदल नहीं सकता, उसको कोई टस से मस नहीं कर सकता, वो सदा सदा के लिए हो गया।
और अमर हो जाएगा, अमर हो जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूं, कर्म ही व्यक्ति को अमर करता है, कर्म से ही व्यक्ति अमर होता है, और जो होता है उसके गुण कर्म स्वभाव पर वो टिका हुआ होता है, उसी के अंदर ईश्वर का समावेश होता है। जब ये उत्कृष्टता की भावनाएं आपके अंदर से जागने लग जाएं, और वो तभी हो सकता है जब ज्ञान का उपयोग, ज्ञान का उपयोग किया जाए। दोबारा से कहूंगा, सूरज के निकलते के साथ ही चारों तरफ उसकी धूप के द्वारा आलोक छा जाता है, सारा संसार स्पष्ट दिखाई देने लग जाता है। उसी से हमें संसार का ज्ञान होता है। ज्ञान हमारा काम तो करता है, परंतु कहां करता है? संसार में करता है, अपने में काम नहीं करता, अपने आप में अपने अंदर काम नहीं करता। बस अगर इस भेद को, इस अंतर को हम मिटा लें, ज्ञान भी मेरा अंग है, जैसे मेरा शरीर है वैसे ही मेरा ज्ञान भी है। मैं फिर से कहूंगा, एक को स्थूल शरीर कहते हैं, उसमें किसी भी स्तर पर कहीं पर भी ज्ञान का समावेश, क्रिया तो है, शक्ति तो है। मैं फिर से कहता हूं, आंख की अपनी ताकत है, हाथ की अपनी ताकत है, कितना वजन हम रोज उठा लेते हैं, परंतु एक ताकत हमारी बुद्धि की भी है, जो जिम्मेदारी के रूप में अपनी कर्तव्य को समझती है और कर्तव्य को निभाती है। बस अंतर इतना है कि वो स्वार्थ, भोग, विलास, इनको छोड़ करके परमार्थ, सेवा, करुणा, दया, इनको अपनाए और क्या करे? पराएपन को मिटाए, पराएपन को मिटाए। मैं फिर से कहता हूं, अगर उस पराएपन को हमको मिटाना है तो कर्तव्य भावना को जगा करके ही हम उस पराएपन को मिटा सकते हैं। अगर आप किसी को अपना बनाना चाहते हैं तो केवल सेवा भाव से ही किसी को आप अपना बना सकते हैं, वरना और कोई रास्ता और कोई तरीका नहीं है। आप देखते होंगे हमारे शरीर के अंग प्रत्यंग किस तरह से मिलकर के अपने काम को करते हैं। आंख अपना काम करती है तो जिह्वा अपना काम करती है, पैर अपने काम करते हैं तो हाथ अपने काम करते हैं, पर सब मिलकर के काम करते हैं और मिलकर के काम करते हैं तो शरीर की ताकत बनती है। एक भी अंग अगर निष्क्रिय हो जाए सारे अंग ताकतवर हों, एक अंग निष्क्रिय हो जाए तो वहीं पर सारे अंगों की ताकत भी उसी अनुपात में कम होती हुई चली जाती है। इसी को घनिष्ठता कहते हैं। वो घनिष्ठता देखते देखते जब हमारे बीच में बनती हुई चली जाती है हम सबके, और घनिष्ठता बनेगी तो किसके कारण बनेगी? मैं फिर से कहता हूं, अगर एक सदाचारी व्यक्ति है तो दुराचारी से घृणा करेगा, दुराचारी से घृणा करेगा, उसके साथ घनिष्ठता नहीं बनेगी। ब्राह्मण और कसाई का कोई मेल नहीं होता है, ब्राह्मण और कसाई का कोई मेल नहीं होता है। ठीक इसी तरह से दोनों के बीच में घनिष्ठता नहीं बनती है। अगर घनिष्ठता बनती है तो वहीं पर बनती है जहां पर गुण मेल खाते हैं। अगर आपकी विचारधारा ईश्वर के गुणों से मेल खाएगी तो उन विचारों के माध्यम से ईश्वर की सत्ता का अवतरण आपकी चेतना के अंदर होता हुआ चला जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूं, आंख और कान आपस में गुथे हैं कि नहीं गुथे हैं? कान और हाथ आपस में गुथे हैं कि नहीं गुथे हैं? जीभ और इच्छा दोनों आपस में गुथी है कि नहीं गुथी हैं? ये आपस में गुथी हैं, इसी को घनिष्ठता कहते हैं। ऐसी ही एक घनिष्ठता मेरे और मेरे भगवान के बीच में, मेरी आत्मा और मेरे परमात्मा के बीच में पैदा हो जाए। अगर ये घनिष्ठता पैदा हो जाए तो जो अलग होने की इच्छा है, जो अलग थलग पड़े रहने की इच्छा है, जो हमें बढ़ने नहीं देती, इस घटक से संतोष और आत्मीयता का आनंद लेने की जो ईश्वर ने केंद्र जिसको बनाया है, वो क्रियाशील नहीं हो पाता और हम अशांति में, कहिए निरुत्साह में, उसमें डूबे पड़े रहते हैं। बुराइयां हमारी चेतना पर अपने काम को करती रहती है और बुराइयों के काम करने के कारण हमारे अंदर तरह तरह की निष्क्रियताएं जो गुण के रूप में हैं, वो गुण हमारे निष्क्रिय होते हुए चले जाते हैं और उनके निष्क्रिय हो जाने के कारण ऐसे घटक कट करके हमसे छोटी सी छोटी काट छांट के द्वारा, जिनका आदमी कहिए महत्व नहीं समझता। छोटे छोटे से गुण हमारे कट कट के हमसे दूर होने लग जाते हैं, परंतु नहीं जानते कि वो कितना बड़ा आकार धारण छोटे छोटे से होते हैं, पर मिलकर के कितना बड़ा आकार धारण करते हैं जो हमसे अलग होकर के चले जाते हैं। वही रक्त के आंसू हमारे अंदर बहने लग जाते हैं। प्रत्येक जीवात्मा अहिर्निश श्रम निरंतर करती रहती है, अपनी सत्ता का लाभ पूरे समूचे शरीर को देती है। ये साधारण सघनता ईश्वरीय है। व्यक्ति को घटक बनाकर अपने आप को रहना चाहिए। व्यक्ति उसका स्वार्थ और परमार्थ उसी के अंदर निहित विराजमान रहना चाहिए। अवयवों की सहकारिता दर्शनीय है। हाथ कमाता है, उसे कमाई को मुंह को देता है, मुंह पेट को पहुंचाता है, पेट पचा करके सारे शरीर में रक्त पहुंचाता है। रक्त हृदय में अधिकतर जित मतलब पहुंचता रहता है, उस पर अपना अधिकार जमा करके रखता है। छोटी बड़ी नलिकाएं सब वितरण की सामर्थक और सहायक बनकर के रहती हैं। सामर्थ्य का अधिकाधिक उपयोग उपभोग के लिए न्यूनतम की से तुष्टि यही है। प्रत्येक छोटे बड़े अवयव की भांति नीति ये घाटे का सौदा नहीं है। आप लोग देखते होंगे जिनकी उम्र कुछ उम्रदार हो गए हैं, आप ये देखते होंगे हमारी नस नाड़ियां एक सीमा के एक उम्र के बाद सुकड़ने लग जाती हैं, तो अंग कितने निष्क्रिय होने लग जाते हैं, दर्द से भरने लग जाते हैं, कराहने लग जाते हैं। मैं यहाँ फिर से कहूंगा, दिखता तो मुंह कराता हुआ है, परंतु उस अंग के बारे में सोच करके देखिए जिसकी जान निकल रही है, उस पर कितना प्रभाव बाह्य प्रभाव के रूप में दिखाई देता होगा। मैं इससे क्या कहना चाहता हूं, सुरक्षा की चिंता, अहंकार की उद्दतता, संग्रह की सड़न बचत हो गई और उपार्जित अन्न धन बहुमूल्य रक्त मांस बनकर के हाथ के लिए वापिस आ जाता है। सूक्ष्मदर्शियों के लिए बुद्धिमत्ता से काम लेना, हाथ में आदर्शवादिता का श्रेय प्राप्त किया जाना, अन्यान्य अवयवों के द्वारा सहयोग से जो रक्त का बहुमूल्य भंडार है वो उपलब्ध है। ईश्वरीय रीति नीति के द्वारा जब उससे काम लिया जाता है तो हमारे हर अंग अवयव को वो अपनी शक्ति देता है। हर कोई अपने, हर सारा अंग अवयव अपने अपने काम को करते रहते हैं, परंतु उस दिव्य शक्ति से परिपुष्ट बन करके भी रहते हैं। कहीं पर कराहा नहीं निकलती है, कहीं पर भी। देखिए, इस सामंजस्य से, सौमनस्य से जो हमारा एक स्तर बनता है वो हमारे बीच में उस सामंजस्य को पैदा करता है। शरीर की सुव्यवस्थित बनाए रखने के लिए ईश्वर ने अवयवों के बीच में एक एकता को स्थापित किया है। उपयोगी आवश्यक का ग्रहण करना, अनुपयोगी अनावश्यक का परित्याग करना, ये क्रम अविच्छिन्न रूप से हमारे अंदर चलता रहता है। आप देखते होंगे, हम परिपुष्ट पोषण करने वाला आहार ग्रहण करते हैं। शरीर उसमें से अपने मतलब के तत्वों को निकाल करके, निचोड़ करके अपने पास रख लेता है। बाकी बचा हुआ मल कहलाता है और उसको बाहर फेंक देता है, बाहर फेंक देता है। सड़न को अपने पास नहीं रखता, वो सार तत्व को निकाल करके अपने पास रख लेता है और सड़न को बाहर फेंक देता है। मैं भी आपसे कह रहा हूं कि इसी तरह से विकृतियों को हमको बाहर खदेड़ देना चाहिए। फेफड़े में आने वाली सांस जब अपने विषयों को समेट करके बाहर निकल करके जाती है तो अंदर बुहार करके, झाड़ू लगा करके, स्वच्छ करके गुण चली जाती है। हमें भी अपने गुण कर्म स्वभाव से शरीर, मन और भावना के क्षेत्र को जहां से भी हो, जब भी हो, जितना लेने की आवश्यकता है उतना लें। जो श्रेष्ठ हो उसे उत्कृष्टता में, और जो अश्रेष्ठ हो, निकृष्ट हो, उसे हम बाहर फेंक दें। श्रेष्ठ का संग्रह करें। गर्क में धकेल कर बाहर करने के लिए जो नरक है उसको बाहर निकालते हुए चले जाएं। सहज शिक्षण ईश्वर की नीति नीति को देखकर सीखा जा सकता है, जो शरीर सत्ता के अंतर्गत आजीवन अपने काम को करता रहता है। जन्म से लेकर मरण पर्यंत तक जो चेतना हमारे अंदर काम करती रहती है, वो अपनी स्थिति को बदल देना चाहती है और विश्राम में जाना चाहती है। हर अवयव अपनी नियत मर्यादा का पालन करता है और अपने जिम्मे का उत्तरदायित्व निभाता है। कर्तव्य निष्ठा, मर्यादा का पालन, उदार सहकारिता का निर्वाह, अविश्राम श्रमशीलता जैसी रीति नीति अपनाकर ही शरीर श्रमशीलता जैसी रीति नीति को अपनाता है, स्वस्थ रहता है, मन का संतुलन और अंतःकरण का चरित्र स्थिर रखता है। स्थूल, सूक्ष्म और कारण शरीरों के बलिष्ठ रहने का यही उपाय है। ईश्वर का कर्तव्य शरीर से क्रियाकलाप जो हमारे चल रहे हैं, उन क्रियाकलापों को कहिए उस ढंग से, उस रीति नीति से चलाना जिसमें हमारे अंदर समाई हुई ईश्वरीय सत्ता हमारे उस कर्म के विधान, विधि विधान को देख करके संतुष्ट हो जाए। अभक्ष पदार्थ खाने से, उदरशूल, रेचक, दस्त, नशा पीने से, उन्माद, विष पीने से, मृत्यु, असावधानी से चलने पर ठोकर जैसे घटनाक्रमों को देखकर फल का सिद्धांत हमारे सामने पैदा होता है, उसको हमको समझना चाहिए। अपने भीतर झांक करके व्यक्ति को देखना चाहिए। उसकी चर्चा, जिसकी चर्चा अभी हम आपसे कर रहे हैं, दो चार प्रसंग नहीं, असंख्यों ऐसे कर्म विचार हमारे अंदर उत्पन्न होते रहते हैं जो सतत हमें दिखाई देते हैं। ईश्वर की रीति नीति का दिग्दर्शन कराते हैं। चैतन्य सदा निराकार होती है, इसलिए उसे चर्म चक्षुओं से तो नहीं देखा जा सकता, पर ज्ञान नेत्रों से उसकी गतिविधियों का दर्शन किया जा सकता है। यदि ईश्वर का साक्षात्कार, उसका प्रतिफल यही होना चाहिए कि हमें व्यवहारिक रीति नीति का निर्धारण उसी आधार पर करना चाहिए जिसे ईश्वर की सत्ता अपना सके। ईश्वर भक्ति का, उसकी उपासना साधना का उद्देश्य यही है कि उसकी राह पर हम चलें, और उसकी राह पर चलने का जो मतलब है वो यही है कि जैसा वो स्वयं है वैसा ही हम भी अपने आप को गुण कर्म स्वभाव के रूप में बनाएं। अंतर क्षेत्र की तरह बाह्य क्षेत्र में भी ईश्वरीय सत्ता का दर्शन उसकी रीति नीति के रूप में देखते हुए किया जा सकता है। समुद्र इतना पानी जमा कर लेता है, परंतु जमा करने के कारण ही खारा और निरुपयोगी बना रहता है। कुछ ही समय में खाद बन जाता है और आताताई आपस में लड़ते मरते और खपते रहते हैं, समाप्त होते रहते हैं। अवांछनीयता अपनाने वाले असुरता सदा उसकी दैवी सत्ता जो उसके अंदर समाई हुई है, उसके वर्चस्व को घोर संघर्षों के बीच कायम रखती है। एक से एक बढ़कर अनाचारी आए दिन असीम घृणा का, अनंत अशांति का, महाकाल की करालता का क्रम जमा करते रहते हैं। बुद्ध और ईसाई अभी भी जिंदा हैं, ईसा अभी भी जिंदा है। शिव, दधीची, हरिश्चंद्र की ध्रुव प्रहलाद की तरह, सूर कबीर की जो मीरा और तुलसी की तरह से उनकी सत्ता आज भी जीवित है। कालजयी महामानवों के इतिहास में के पृष्ठों पर उनको मिटाया नहीं जा सकता उनके कर्मों के कारण। उनके कर्म इतने पक्के और स्थिर हैं कि आप उनको मिटा नहीं सकते। धरती और आसमान है, आज तक वो टिके हुए हैं। महामानवों की सत्ता अमृतवाणी अजर अमर बनी हुई है। उनके चरण चिन्हों पर सदा श्रद्धा के सतदल कमल महानवीय अंतःकरण में निरंतर उत्सर्जित, मतलब कहिए निरंतर अर्पित होते रहते हैं, खिलते रहते हैं और इस दुनिया को अर्पित होते रहते हैं। उपभोगवादी, संग्रही और आधिपत्य जताने वाले अतृप्ति और असंतोष का रोना रोते रहते हैं। उन्हें सौंदर्य का बोध, वे नीले आकाश के झिलमिलाते तारों में रात भर लहराती हुई झिलमिलाट को देखते रहते हैं। दिन भर दिव्य सौंदर्य का अनुभव हरितमा के रूप में करते हैं। दिन भर दिव्य सौंदर्य का जो अनुभव करते हुए वो अपनी हर घड़ी हर्षोल्लास के साथ अपने जीवन को जीते हैं। चित्र वित्र चित्र विचित्र जितनी भी भ्रांतियां हैं जो प्राणियों में चलते बोलते खिलौनों की तरह से उत्पन्न होती रहती हैं, वो व्यक्ति को भटकाती हैं। भोला भाला बचपन इठलाता है, यौवन परिपक्व वृद्ध अवस्था जितना भावनात्मक होना चाहिए उसे किसी कलाकार की आंखों से ही देखा जा सकता है। और ठगी सी रह जाने वाली प्रकृति जो हमारी दुष्कर्मों की तरफ हमें लेकर के जाती है, वो भी हमारे सामने आकर के खड़ी हो जाती है। उसकी तरफ से भी हम मुंह नहीं फेर सकते, आंखें नहीं फेर सकते। इस सृष्टि के कण कण में सौंदर्य बिखरा हुआ है। पारस्परिक स्नेह सहयोग यहाँ कितना निर्मल प्रवाह है। उस प्रवाह में हम अपनी चेतना के समुद्र के में किस प्रकार क्रीड़ा कलोल कर सकते हैं, यह देखते ही बनता है। यहाँ सत चित्त और आनंद के अतिरिक्त और कुछ है ही नहीं। संघर्ष, पाप और संग्रह जहां भी होगा वहीं विस्तृत होगा। बादल जल लाते हैं और सूखे भूतल पर बखेर देते हैं, सींच देते हैं। उनका क्रियाकलाप उन्हें ऊंचा उठाता है, देवता बनाता है। आगमन पर सर्वत्र मोद मनाया जाता है। बरसते भी हैं तो खाली नहीं होते, हर वर्ष उनका अस्तित्व बना रहता है, यथावत बने रहते हैं और उसी क्रिया से बंधे रहते हैं। बादलों का पानी मिलता है, जमीन से नदियों में, नदियों से समुद्र में जाता रहता है। ये एक से दूसरे को और दूसरे से पहले को देने की सृष्टि की सुस्थिर समुन्नत एक प्रक्रिया है, जिसके माध्यम से वो पूरे संसार को हरा भरा रखता है। यदि रोक रखने की लोभ की नीति को अपनाया जाए तो बादल क्यों बरसेंगे? जमीन अपनी गर्मी नदियों को क्यों देगी? नदियां सारा पानी सागर को क्यों देंगे? संग्रह वृत्ति के पनपने पर कितना बड़ा प्राकृतिक संकट खड़ा हो जाएगा, ये कल्पना करने मात्र से ही दहल जाते हैं। प्रकृति की हलचलों में ईश्वर के कर्तव्य को यदि झांका जा सके तो प्रभु के दर्शन हम उसी प्रकाश में सहज रूप से कर सकते हैं। वनस्पति उगती हैं दूसरों के लिए, वृक्ष फलते हैं दूसरों के लिए, गाय दूध देती है अपने लिए नहीं, भेड़े बाल ऊन के रूप में देती हैं।
और मधुमक्खियां शहद देती हैं, फूल खिलते हैं, सुगंध बखेरते हैं, झरने झरते हैं, नदियां बहती हैं, धरती अपने असंख्य अनुदानों से अनंत प्राणियों की इच्छाओं का पोषण करती है, पवन चलता है, सूरज उगता है, चंद्रमा चमकता है और तारे झिलमिलाते हैं। सबका अपना अपना प्रत्यक्ष लाभ है, सभी का लाभ है। उस लाभ को देख करके उनके उत्तरदायित्वों को समझा जा सकता है, किस तरह से वो अपने उत्तरदायित्वों को आज तक निभा रहे हैं और अडिग होकर के अपने कर्म को कर रहे हैं। आपसे भी निवेदन कर रहा हूं कि उन अवांछनीयताओं को जो हमारे अंदर हैं, हम भी उनकी तरह से खिलखिलाएं, हंसें और अपने कर्म को करें। उस परम पुरुष, उस एक स्फूर्णा के लिए सारे असत पर सत्य की, मरण पर जीवन की, अंधकार पर प्रकाश की विजय की अनुभूति प्रत्यक्ष रूप से की जा सकती है। यही ईश्वर का दर्शन है, इसको हम करें। समय पूरा हो गया, आज की बात को समाप्त करते हैं और क्षमा चाहूंगा, आज पांच मिनट लेट हो पाया था, उसके लिए क्षमा प्रार्थी नहीं हूं। ओम शांति ही शांति ही शांति।